तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung के मोबाइल में डायनामिक वॉलपेपर को सेट कर पाएंगे, वो भी लॉक स्क्रीन में दोस्तों। तो dynamic lock screen wallpaper होता क्या है दोस्तों? Dynamic lock screen wallpaper ये होता है, आपने देखा होगा लाइक स्टोरी अगर कोई सी भी आप इंस्टाग्राम पे या व्हाट्सअप पे कोई स्टोरी प्ले करते हैं तो ऑटोमेटिक वॉलपेपर चेंज होते हैं, उसी की तरह का होता है Dynamic Lock Screen. जब भी आप अपने मोबाइल को लॉक करने के बाद अनलॉक करेंगे, जो वॉलपेपर आता है लॉक स्क्रीन पे वो हर बार चेंज होगा, डिफरेंट होगा। तो वो है Dynamic Lock Screen दोस्तों। ये कहाँ ऑप्शन मिलता है, कैसे इनेबल करेंगे, तो एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों। सबसे पहली बात, ये samsung के हर मोबाइल में होगा, चाहे वन you I two point one हो, टू पॉइंट फाइव हो या थ्री पॉइंट जीरो या थ्री पॉइंट फाइव हो, कोई सा भी हो, ये आपको फीचर सब में मिलने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको बता पाऊंगा कहाँ ये फीचर मिलेगा, कैसे आप उसको इनेबल कर पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपको स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में आप दो तरीके से इसको इनेबल कर सकते हो, तो मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। आप चाहे सेटिंग में जाके यहाँ पर आप जाएंगे, वॉलपेपर वाला जो ऑप्शन मिल रहा है आपको, यहाँ सेटिंग मिल रही है, वॉलपेपर में जाएंगे और यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ मिल रहा है वॉलपेपर सर्विस का, तो आप यहाँ से भी जा सकते हैं। और आप चाहें तो आप यहाँ पर इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखेंगे, नीचे आपको दिख रहा होगा ये वॉलपेपर वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करेंगे तो भी आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो आपको अब करना क्या है, यहाँ जाना है वॉलपेपर वाली सर्विस पे और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा भी हुआ है select an image, set the image you look lock screen to turn off the time, मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया आप वहां से उसको सेट कर सकते हैं ऑल इमेजेस को। बस यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको कैटेगरीज को चूज करना है। इतनी सारी कैटेगरीज दी गई हैं, आपको दिख रहा होगा landscape, life, food, pets and art. और आपके मोबाइल में चाहे अगर आप दूसरा वर्जन वन you या यू कर रहे हैं तो आपको कोई डिफरेंट भी मिल रहा होगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर एक को डाउनलोड करना है। लाइक मैं यहाँ पर कर लेता हूँ ये फ्लावर वाला, लाइफ्स वाला, मैंने इसको ये डाउनलोडिंग पे डाल दिया। आप देख रहे होंगे यहाँ डाउनलोडिंग होने लगा है, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। और एक और चीज़, ये हर दो हफ्ते में बोल सकते हैं, ये टू वीक में लेटेस्ट अपडेट होंगे और कुछ नए वॉलपेपर ऐड होंगे। तो आपको हर हफ्ते ये अपडेट होगा, बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत डेटा भी यूज़ करेगा, बट बहुत ही अच्छी चीज़ है। जब भी आप मोबाइल को अनलॉक करेंगे तो आपको हर बार यूनिक वॉलपेपर मिलने वाला है, जो कि बहुत ही शानदार लगता है दोस्तों। यहाँ पर आपको जो सी कैटेगरीज पसंद है आप अपनी कैटेगरी चुन, चुनने के बाद उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली उसको अप्लाई कर लेना है और आपका काम वहाँ पर हो जाएगा। तो ये डाउनलोड हो जाए, मैं डाउनलोड करने के बाद इसको अप्लाई कर दूंगा, फिर आपको एक्चुअल में यूज़ बताऊंगा वहाँ पर आप कैसे इसका यूज़ कर पाएंगे और क्या-क्या आप कर सकते हैं उस Dynamic Lock Screen पे। तो बस थोड़ा सा रह गया है, डाउनलोड हो जाए तो ये वर्क हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा अभी चल रहा है, इंस्टॉलिंग चल रही होगी बैकग्राउंड में, तो ये दोबारा क्यों होने लगा, ये हो गया है। अब आप इस पर क्लिक कर देंगे। आपको करना क्या है, अब यहाँ पर आपको जाना है, बाहर आएंगे बैक सर्विस पे, आपको Dynamic Lock Screen वाली सर्विस पे करना है और उसको यहाँ से कर देना है आपको अप्लाई। आपको दिख रहा होगा, सिंपली आपको उसको अप्लाई करना है। उसको टिक करने के बाद और ये टिक हो गया है, आपको टिक करने के बाद उसको कर लेना है अप्लाई। अप्लाई करने के बाद जब भी आप अपने मोबाइल को अब लॉक करेंगे और अनलॉक करेंगे तो आप ये देखेंगे आपको ये दिख रहा होगा। और यहाँ पर अगर आप एक बार क्लिक कर देंगे, जैसे मैं मान लो अभी इसको लॉक कर लिया है, लॉक करने के बाद आप यहाँ से स्वैप करेंगे तो आप यहाँ पर अलग से और भी आप देख सकते हैं दोस्तों। आपको हर बार यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट अच्छे अच्छे आपको खुद ही दिखते जाएंगे, बैकग्राउंड में अपडेट होते जाएंगे। अगर आपको लगता है कि कोई वॉलपेपर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, इसमें से मान लाइक आपको ये वाला अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप यहाँ देखेंगे आपको थ्री डॉट्स मिल रहे हैं। थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो आप यहाँ पर हाइड this image कर सकते हैं। तो अगली बार वो इमेज आपको नहीं दिखेगी अपनी लॉक स्क्रीन पे। आप देख रहे हैं यहाँ पर ऐसे इसको यूज़ कर पाएंगे। तब आप लॉक स्क्रीन पे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको कभी कभार कोई दूसरा, अगर मान लो मैं इसको यहाँ पर गया, एक मिनट, या लॉक करने के बाद जब इसको टच करके इसको स्वैप करेंगे आप यहाँ से तो ये नया नया चेंज हो जाएगा। तो कभी कभार आपको नीचे इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी ये कहाँ की पिक्स। अगर कोई लैंडस्केप वाला आप लगाएंगे तो आपको ये नीचे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको उसकी इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी कि ये किस चीज़ का है और ये क्या पर है, तो आप वहाँ पर उसके बारे में रीड भी कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कितना शानदार फीचर है। अगर आप चाहते हैं आपको कोई दूसरी कैटेगरीज के लगाना है तो आपको वापस यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। यहाँ जाके आप सेलेक्ट कैटेगरीज में जाएंगे, सेलेक्ट कैटेगरीज में जाके आप कोई दूसरी भी कैटेगरी डाउनलोड कर सकते हैं और उसको सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। तो सिंपल सा फीचर है, सिंपली आपको उस क्लिक क्लिक करना है, सिंपली आपको लॉक करना है। लॉक करने के बाद आपको अगर कोई वॉलपेपर मान लो उसके अलावा देखना है क्या नेक्स्ट वॉलपेपर है तो आप इसको यहाँ स्वैप करेंगे तो आपको हो जाएगा। अगर आपको कोई वॉलपेपर आपको अपने मोबाइल पे सेव करना है तो आपको करना क्या होगा, उसको जैसे लाइक आपने ये वाला वॉल लॉक लॉक लगा हुआ है और ये वाला वॉलपेपर है, आपको ये वाला वॉलपेपर अपने लॉक स्क्रीन पे सेट करना है तो आपको यहाँ टच करना है, sorry left side side swipe करेंगे और ये यहाँ पर आ जाएगा। राइट साइड स्वैप करना है, ये यहाँ पर खुल जाएंगी फ़ोटोज़। आपको जिसको कैप्चर करना है उस पर जाना है, ये राइट साइड स्वैप करा, यहाँ पर आपको कोई भी फ़ोटो अच्छी लग रही है आपको उसको सेव करना है तो आप यहाँ जाके उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और बाद में आप उसको क्रॉप करके यूज़ कर पाएंगे। तो बहुत ही शानदार फीचर है Dynamic Lock Screen का। इसमें बहुत सारे फीचर हैं। आप अलग कैटेगरी चाहते हैं तो हर बार देखेंगे, मान लो यहाँ से लॉक करा मैंने, फिर अनलॉक करूँगा तो आप देखेंगे हर बार ये चेंज होता जाएगा। जितनी बार मैं मोबाइल को लॉक फिर अनलॉक वाला बटन दबाऊंगा तो हर बार आप देखेंगे यहाँ पर वॉलपेपर चेंज हो रहा है। तो बहुत ही शानदार फीचर है, आपको हर बार नया फीचर बनेगा, आपको बार बार सेट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, ऑटोमेटिक ये सेट होते रहेंगे। तो आपको देख सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों और मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो प्लीज़ नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।